GB whatsapp दूसरी व्हाट्सएप की निस्बत मोस्ट फीचर्ड है, क्योंकि ये प्ले स्टोर पर अवेलेबल नहीं है, इसलिए इसे अपडेट करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। मोस्ट पीपल अपडेट करने की कोशिश करते हैं लेकिन नहीं हो पाता। अभी जो है मैंने व्हाट्सएप ओपन कर लिया है। ऊपर वाले थ्री डॉट्स पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ऐसा इंटरफेस ओपन होगा। यहाँ पे जीपी सेटिंग का एक आइकन होगा, उस पर करना है क्लिक। अब जो है एक अपडेट्स का आइकन होगा, उस पर क्लिक करने के बाद अब मैं देखता हूँ चेक फॉर अपडेट, मेरा जो है अपडेट वो लेटेस्ट है। और अब व्हाट्सअप चेंज लॉग पर क्लिक करूँगा और जो चेंज लॉग है वो भी मेरा सोलह वर्जन पर है। इसके बाद अपडेट फ्राम वेब, इस पर करना है क्लिक। क्लिक करने के बाद आपके आगे एक विंडो ओपन हो जाएगी। विंडो ओपन जब हो जाएगी तो आपने पाँच मिनट, ज़्यादा से ज़्यादा पाँच मिनट आपने लाजमी वेट करना है, क्योंकि डाउनलोड का ऑप्शन थोड़ा लेट आता है इस विंडो पर, इसलिए पाँच मिनट तो लाजमी आपने वेट करना है, नहीं तो एक दो मिनट के अंदर अंदर ऑप्शन आ जाता है। तो गाइस यहाँ पे हम करेंगे दो से चार मिनट वेट। तो अभी तक डाउनलोड का ऑप्शन नहीं आया है और तब तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लें। तो अभी हम देखते हैं कि कब तक आ जाएगा। आजा आजा आजा। तो काफ़ी जो लोग हैं उनके पास ये डाउनलोड का ऑप्शन नहीं आ पाता और वो जल्दी से स्किप कर देते हैं इसे। तो स्किप नहीं करना, ये देखें आ गया है। अब यहाँ पे एक चीज़ आपने देखनी है कि आपने डायरेक्ट डाउनलोड करना है या मिरर डाउनलोड। मैं हमेशा मिरर डाउनलोड करता हूँ, तो आपने भी मिरर डाउनलोड करना है, क्योंकि अक्सर लोगों के पास डायरेक्ट डाउनलोड नहीं होता। तो आपने मिरर डाउनलोड पे करना है क्लिक। दोस्तों क्लिक करने के बाद एक नई विंडो ओपन होगी जहाँ पे GB whatsapp pro सोलह वर्जन या फिर आपका पंद्रह वर्जन होगा। तो इस पर आपने करना है क्लिक। क्लिक करने के बाद पाँच सेकंड के अंदर आपकी व्हाट्सअप अपडेट होना शुरू हो जाएगी। आपने परमिशन अलाउ करनी है और आपकी जो है व्हाट्सअप अपडेट होना शुरू हो जाएगी। अब यहाँ पे एक और सवाल आता है। अब मोस्टली पीपल ना दो दो तीन तीन बार इसे डाउनलोड कर लेते हैं, अपडेट कर लेते हैं, लेकिन वो कहते हैं कि हमारी व्हाट्सअप अपडेट नहीं हुई। भाई क्यों अपडेट हो? आपकी व्हाट्सअप जब तक आप इंस्टॉल नहीं करेंगे वो अपडेट कैसे हो सकती है? तो मेरी जो व्हाट्सअप है वो अपडेट होना शुरू हो गई है और अब मैं इसे करता हूँ कैंसिल, क्योंकि मेरी ऑलरेडी व्हाट्सअप जो है वो अपडेटेड है। अब जब आपकी जो है कंप्लीट डाउनलोड हो जाए व्हाट्सअप, तो अगला काम ये करना है, क्रोम में जाना है, डाउनलोड्स पर जाना है आपने, और डाउनलोड्स पे आपकी व्हाट्सअप पड़ी होगी, वहाँ पे आपने इसे इंस्टॉल करना है, दोबारा से इंस्टॉल करना है, फिर वो आपकी जो है व्हाट्सअप अपडेट हो जाएगी सोलह वर्जन। ठीक है, तो ये सा सारा प्रोसेस आपने अपनी व्हाट्सअप कैसे अपडेट करनी है, तो इस तरीके को आपने फॉलो करके आपकी व्हाट्सअप जो है वो अपडेट हो जाएगी। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी है। तो वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा।